आज मेरी कीचर में आपका बहुत स्वागत है तो आज मैं बनाने वाले बहुत ही क्रंची और टेस्टी नास्ता जिसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और जब कभी आपको हलकी फुलकी भूक लगे तो आप इसे तुरंट पना के खा सकते हैं तो इसे हम फ्रेश पनीर लेंगे तू टेबस्पून हमने स्वीट कॉन लिया है यह फ्रोजन स्वीट कॉन है जिसको हमने बॉल कर लिया है वन टीस्पून ब्लक पेपर पॉड़ा लेंगे वन टीस्पून हम चिली फ्लेक्स लेंगे सॉल्ट एस पर टेस्ट लेंगे हाफ यह चौप्ट गालिक का भी उसकते हैं तो हाफ टीजपून और गेनो लेंगे एक नीमू का रस लेंगे और फ्रेश हरा धनिया लेंगे सबसे पहले हम सूजी को रोस्ट कर लेते हैं तो यहाँ पर हमने गैस ओन कर ली है अब पैन में हम सूजी एट करेंगे और गैस की फ्लेम मीडियम करके इसे हम रोस्ट कर लेंगे इसे जो हमाया नाशता है वो अच्छा क्रिस्पी बनेगा तो बीच बीच में इसे हम चलाते वे रोस्ट करेंगे विसे हमें तब तक भूनना है जब तक इसमें से खुश्बू ना आने लगे ये सूजी में से हमारी अच्छी खुश्बू आने लग गई है तो अब हम इसमें डेट कप पानी एड़ करेंगे तो इसमें हम डेट कप पानी डालके इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो पानी और सूजी वे अच्छे से मिक्स हो जाए और ध्यान रखेंगे कि इसमें कोई भी लंसना है इसका एक हमको डो बना लेना है यह सूजी हमारी अच्छे से फूल चुकी है और इसने सारा पानी एब्सॉब कर लिया है तो अब हम गैस की फ्लेम आफ कर देते हैं और इसे एक बॉल में ट्रांसफर कर लेते हैं यह सूजी को हमने बॉल में ट्रांसपर कर लिया है और ट्रांसपर करने के बाद इसे ठंडा कर लिया है तो अब हम इसमें पनीर एड़ करेंगे यह फ्रेश पनीर है कौन एड़ करेंगे जिसे हमने बॉइल कर लिया था नमक एड़ करेंगे ऐस पर टेस्ट हम एड़ करेंगे ब्लैक पेपर पॉड़र एड़ करेंगे चिली फ्लेक्स और गेनव लेसुन पॉड़र चाट मसाला पॉड़र ग्रीन चिली निम्बू का रसा एड़ करेंगे फ्रेश हरा दनिया एड़ करेंगे और इस सबकों अच्छे से मिक्स कर लेंगे हातों से और इसका एक डो तैयार कर लेंगे ये सूजी को हमने मसल के इसका एक डो बना लिया है तो अब हातों में हम थोड़ा सा ओई लगा लेंगे और नाश्टे का थोड़ा सा पोशर ले लेंगे और इसे हातों में दबाते विल से हम कटले शेव का दे देंगे आप इस नाश्टे को कोई भी शेव दे सकते हैं पारपण यहां पर disability में पर छीछी मीं क्याना जो जो भार्टव में तो अब हुआ ने लिए में इस तर्राक से हमें तो सब्सक्राइब के पर यह कहले हैं तो कॉन प्रप्लॉरैंद in फे में थोडा से पाना या डाल से सलरी तैयार कर लेंगे उसे अथी से मिक्स कर लेंगे तक में कोई भी चुछ वासरी समें पना समय क्षोटे साथ CJ कर लेंगे पूंखे कोण्फलोर की और पडूंचमना कोड़ में वालें फसी नहीं यह यई गये innocent इसी तरिके से हम अपने सारे कटलेट को ब्रेट कॉट कर लिये ऑग्रेट के अोना मेंट में qoad की लूट 좀, but happier कि अफ़ेत. इन व्रेट कर ल करने के लिए फ्राय के लिए हमने आपर ऑपल को अच्छा गरम के लिया है तो अब हम कूट लोटे बंगे किई किरिशली किरेच गाइब के और पिकतली थो फ्रीक किरीड नदा गॉल्डन कर टूतकर निए हम इसका को के समझेद्युट कंदू ॠ पिक्री करने दित में तो दूसरी दूसरी थे विच्दी हम पिकतली dad can क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं तो इसे इन्हें हम बाहर टीशू पेपर में निकाल लेंगे तो देखिए कितने भरिया लग रहे हैं हमारे क्रिस्पी कटलेट्स और इसे हमने बिना अलू के बनाया है यह बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स और इसी तरी प्रेस्पी और अंदर से सॉफ्ट होते हैं तो आप भी इस प्यारी सी चटपटी सी रेसिपी को एक बाद जरू बना के ट्राय करें और हमें बताए कि आपको इस रेसिपी कैसी लगी अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद रहे तो से लाइक और शेयर करना ना भूलें थ निए